नमस्कार दोस्तों, economics क्लास में आपका स्वागत है। मेरा नाम है चैन सिंह और आज हम समझने वाले हैं मार्शल की जो कल्याण संबंधी परिभाषा है अर्थशास्त्र की, उसको। इससे पहले जो हमने क्लास ली है कक्षा ग्यारहवीं के अर्थशास्त्र की, उसमें हमने अर्थशास्त्र की परिभाषा, अभी हमारा पहला अध्याय ही चल रहा है जिसमें अर्थशास्त्र की परिभाषाएं दी गई हैं और इनको सात कैटेगरियों में विभाजित किया गया है। तो जो पहली कैटेगरी थी, फर्स्ट सेशन में हमने उस पर विचार किया था। पहली कैटेगरी थी कौन सी? धन पर आधारित परिभाषाओं की, जिनमें हमने, जिसके अंतर्गत हमने एडम स्मिथ की परिभाषा को समझा था कि धन का विज्ञान है। क्या अर्थशास्त्र धन का विज्ञान है? उन्होंने धन को अधिक महत्व दिया था, तो उन पर हमने चर्चा कर ली है। और जब वो अर्थशास्त्री हुए, जैसे अमेरिकी अर्थशास्त्री थे बॉकर और एडम स्मिथ, जिन्हें अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है, तो ये कई सारे महत्वपूर्ण बिंदु भी थे जिस पर हमने चर्चा की थी, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और अधिकतर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो उनको याद रखना। और यदि कोई नया व्यक्ति है तो पहले उस वीडियो को देखे, तब उसके बाद इसको समझेगा तो और आसानी से समझ में आएगा। और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो जो धन संबंधी परिभाषा थी उसमें एडम स्मिथ ने अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान कहा है, धन को सर्वोपरि माना है, धन को ही अर्थशास्त्र का केंद्र बिंदु माना है। जितनी भी समस्याएं धन से संबंधित हैं, ये कहकर उन्होंने अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान कह दिया। इसके बाद अर्थशास्त्र की कई सारी आलोचना हुई। जो धन से संबंधित परिभाषाएं थीं, जिन जिन अर्थशास्त्रियों ने धन से संबंधित परिभाषाएं दी थीं, उनके बाद और कई अर्थशास्त्री हुए जिन्होंने अर्थशास्त्र को धन का विज्ञान नहीं माना और उसकी आलोचना की। कईयों ने तो अर्थशास्त्र को एक घृणित विज्ञान के तौर पर कहा, मतलब आलोचना के तौर पर अर्थशास्त्र को घृणित विज्ञान कहा। किसी ने कुबेर की विधा कहा, किसी ने मक्खन रोटी का विज्ञान कह दिया। तो इस प्रकार से जब इसकी आलोचना हुई तो उसके बाद एक और अर्थशास्त्री आए नए, जिनका नाम था मार्शल, प्रोफेसर मार्शल जिन्हें हम कहते हैं। तो इन्होंने भी अर्थशास्त्र में काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया है, तो इनको ध्यान रखना। और इनका एक ना एक प्रश्न परीक्षा में पूछा जाता है और दूसरी जो प्रतियोगी परीक्षाएं होती हैं उनमें भी पूछा जाता है। तो प्रोफेसर मार्शल ने अर्थशास्त्र को एक ऐसा स्थान प्रदान किया जो कि उसे आलोचना से बचाता। ये हम कह सकते हैं कि मार्शल ने अर्थशास्त्र को आलोचना से बचाया और एक सम्मानजनक स्थान प्रदान किया। जिन लोगों ने इसे धन का विज्ञान कहा था उसकी आलोचना करते हुए मार्शल ने अर्थशास्त्र को एक सामाजिक विज्ञान कहा। उन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र विज्ञान है जिसमें मानव कल्याण को महत्व दिया जाता है और धन को एक साधन मात्र माना है, ना कि साध्य। उन्होंने कहा धन जो है वो मनुष्य के लिए है, मनुष्य धन के लिए नहीं है। ये कहकर उन्होंने उसे आलोचना से बचाया। अब उनकी जो परिभाषा है उस पर हम विचार कर लें, क्या परिभाषा है मार्शल की। तो देखिए, अर्थशास्त्र जीवन के सामान्य व्यवसाय में मानव जाति का अध्ययन है।
इसमें व्यक्तिगत तथा सामाजिक क्रियाओं के उस भाग की जांच की जाती है जिसका कल्याण के लिए आवश्यक भौतिक साधनों की प्राप्ति और उसके उपयोग से बड़ा ही घनिष्ठ संबंध होता है। आलोचना से बचाते हुए सबसे पहले तो इन्होंने एक मानव जाति का अध्ययन कह दिया और अर्थशास्त्र सामान्य व्यवसाय के मानव जाति का अध्ययन, मतलब कि सामान्य व्यवसाय, जो भी व्यवसाय करते हैं, जो भी आर्थिक क्रियाएं करते हैं, उसको उन्होंने उसमें इंगित किया, ना कि ये कहा कि ये धन का शास्त्र है। इसके बाद इसमें व्यक्तिगत मतलब व्यक्तिगत और सामाजिक, मतलब व्यक्ति और पूरे समाज की जो क्रियाएं हैं उस भाग की जांच की जाती है जिसका कल्याण के लिए, मतलब कि मनुष्य की भलाई के लिए आवश्यक भौतिक साधनों की, मतलब जो साधन भौतिक रूप से, भौतिक रूप क्या होता है, जिन्हें हम छू सकते हैं, स्पर्श कर सकते हैं, आवश्यक, आवश्यक मतलब कि किसके लिए, जिसका कल्याण के लिए आवश्यक है, जो कल्याण करने के लिए, जो मनुष्य की भलाई करने के लिए आवश्यक है, भौतिक साधनों की प्राप्ति और उसके उपयोग में बड़ा ही घनिष्ठ संबंध है, उसका इसमें अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार से इसको परिभाषित किया। आप एक या दो तीन बार इसको पढ़ेंगे, समझेंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। जो शब्द रहते हैं वो महत्वपूर्ण रहते हैं, उनका अर्थ हमने समझ लिया तो सब कुछ समझ लिया। तो अर्थशास्त्र क्या है? जीवन के सामान्य व्यवसाय का। अब शब्दों पर भी जोर देना है, क्योंकि यही अकेले अर्थशास्त्री नहीं है जिन्होंने इसको परिभाषित किया है। इसके बाद जितनी भी परिभाषाएं हैं इनकी आलोचना की है, उसके बाद उन्होंने परिभाषा दी है। तो पहले इनका अर्थ समझेंगे। एक तो सामान्य व्यवसाय, अब व्यवसाय सामान्य हो या असामान्य हो, इसको हम अभी इसमें किसी प्रकार से नहीं बताया गया कि कौन सा व्यवसाय सामान्य है कौन सा असामान्य है। इसके बाद इसमें व्यक्तिगत तथा सामाजिक क्रियाओं का, व्यक्तिगत और सामाजिक क्रियाओं का पूरा उन्होंने क्या किया है, विवेचन किया है। मतलब एक समाज में कन्वर्ट कर दिया है कि सामाजिक क्रियाएं ही, सामाजिक क्रियाओं की या तो व्यक्तिगत हो या फिर सामाजिक हो, मतलब अर्थशास्त्र को एक समाज में बांध दिया है। इसके बाद जांच की जाती है जिसका कल्याण के लिए आवश्यक भौतिक साधनों की प्राप्ति और उसके उपयोग से बड़ा ही घनिष्ठ संबंध है। अब भौतिक साधन, कुछ साधन ऐसे भी होते हैं जिन्हें हम छू नहीं सकते, महसूस नहीं कर सकते। एक सेवा क्षेत्र हम यदि लेके चलें, सेवा क्षेत्र कौन सा, जो सेवाएं उपलब्ध कराता है, जैसे कि, जैसे कि एक डॉक्टर है, एक टीचर है, ये लोग क्या करते हैं, सेवाएं देते हैं, उसके बदले में पेमेंट लेते हैं, लेकिन इनकी सेवाओं को हम छू नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं, ना ही देख सकते हैं। डॉक्टर आपकी किसी बीमारी का इलाज करेगा तो आप उसे ना ही देख पाएंगे, ना ही छू पाएंगे, केवल महसूस कर पाएंगे। आपको जो बुखार है, बुखार को आप महसूस कर सकते हैं, फीवर को, उसका इलाज यदि डॉक्टर करता है तो उसे भी आप महसूस कर सकते हैं कि हाँ मैं ठीक हो गया। छू कर देख सकते हैं क्या? नहीं कर सक, नहीं छू कर भी नहीं देख सकते, ना ही उसको आंखों से देख सकते हैं। तो भौतिक साधनों को केवल महत्व दिया है, ठीक है, इस पर ध्यान देना है, किस पर? भौतिक साधनों पर महत्व दिया है। इसके बाद आगे आ जाइए, और दूसरे भी अर्थशास्त्री हुए जिन्होंने मार्शल का समर्थन करते हुए अर्थशास्त्र को सामाजिक कल्याण और भौतिक साधनों से जोड़ा, उनकी परिभाषा भी देख लें। पीगू के अनुसार, पीगू भी एक अर्थशास्त्री हैं, उन्होंने क्या कहा है, उनकी परिभाषा ये अलग है। ये मार्शल की परिभाषा हो गई है ऊपर की, नीचे वाली पीगू की परिभाषा है। हमारी जांच का क्षेत्र सामाजिक कल्याण, इन्होंने भी सामाजिक शब्द पर जोर दिया था। इन्होंने भी क्या कहा है, सामाजिक कल्याण के उस भाग तक सीमित हो जाता है जिसे प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से मुद्रा रूपी पैमाने के साथ संबंधित किया जा सकता है। सामाजिक कल्याण यानी हमारी जांच का क्षेत्र अर्थशास्त्र में वह है जिसमें सामाजिक कल्याण हो और सामाजिक कल्याण के उस भाग तक सीमित हो जाता है, मतलब उस अर्ध जो सामाजिक कल्याण है उसी तक सीमित कर दिया है, जिसे प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मुद्रा रूपी पैमाने से, मतलब कि डायरेक्टली या तो हम उसे मुद्रा से कह सकते हैं, कन्वर्ट के तोल सकते हैं, या फिर पैमाने के साथ संबंधित किया जा सकता है, प्रत्यक्ष रूप से या अप्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। इनडायरेक्टली जो भी क्रिया होती हैं, डायरेक्टली जो भी क्रिया होती हैं, वह मुद्रा से संबंधित है। इस प्रकार से इन्होंने परिभाषा दी है। ये पीगू की परिभाषा है। इसके बाद आगे आ जाते हैं कैनन की परिभाषा। तो कैनन के अनुसार देखिए कैनन ने क्या कहा है, तो इन्होंने भी क्या, क्या कहा है इसको, आ, सामाजिक कल्याण, और इसके साथ देखिए कैनन के साथ किस प्रकार से परिभाषा है। राजनीतिक अर्थशास्त्र का, राजनीतिक अर्थशास्त्र का उद्देश्य उन सामान्य कारणों की व्याख्या करना है, उन सामान्य कारणों की व्याख्या करना है। किसका उद्देश्य? अर्थशास्त्र का, या फिर राजनीतिक अर्थशास्त्र। राजनीतिक अर्थशास्त्र इन्होंने एक नया शब्द जोड़ दिया है, राजनीतिक अर्थशास्त्र। राजनीतिक अर्थशास्त्र मतलब जो देश से जुड़ा हुआ होता है, तो का उद्देश्य उन सामान्य कारणों की व्याख्या करना है जिन पर मनुष्य का भौतिक कल्याण निर्भर है। भौतिक कल्याण मतलब कि जिसको हम छूकर देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। तो एक तो भौतिक साधनों का इन्होंने भी जिक्र किया है, सामाजिक कल्याण का इन्होंने भी जिक्र किया है, और भौतिक कल्याण का इन्होंने भी जिक्र किया है। इन दोनों की परिभाषाएं तो आसान है, याद भी हो जाएंगी। यदि कभी ये पूछा जाता है कि कैनन के अनुसार कल्याण संबंधी परिभाषा क्या है, तो जो एज it is हमने लिखी है, जो आपकी बुक में है, वही आपको लिखना है। उसके बाद जिस यदि पीगू की आती है कि पीगू के अनुसार अर्थशास्त्र की कल्याण संबंधी परिभाषा क्या है, तो जो पीगू ने कहे हैं वही शब्द हमें लिखना है। तो जो परिभाषा यदि किसी के शब्दों में पूछी जाती हैं, एज it is आपको उन्हीं शब्दों में लिखनी होती हैं। तो इनको समझना और याद रखना बहुत ज़रूरी है।
ये तो परिभाषाएं हो गई। अब इन परिभाषाओं की हम व्याख्या कर लेते हैं किस प्रकार से। मार्शल की परिभाषा की व्याख्या, क्योंकि मार्शल की परिभाषा सबसे अधिक प्रचलित है और ये कहें कि मार्शल का अधिक योगदान है कल्याण संबंधी परिभाषा में, तो उसी की परिभाषा की हम व्याख्या करते हैं। तो तीनों की परिभाषा लगभग सेम है। आ जाते हैं व्याख्या पर। मनुष्य के कल्याण की अपेक्षा धन को गौण स्थान प्रदान किया है। धन को क्या कर दिया इन्होंने, कम महत्व दिया है। जिस प्रकार से एडम स्मिथ, वॉकर और जो अदर अर्थशास्त्री थे, दूसरे अर्थशास्त्री थे जिन्होंने धन संबंधी परिभाषाएं दी थी, उन्होंने धन को अधिक महत्व दिया था। लेकिन इन्होंने क्या कर दिया, धन का जब महत्व अधिक दिया तो उससे क्या हुआ, उसकी अर्थशास्त्र की बहुत ज़्यादा आलोचना हुई। तो उन्होंने अर्थशास्त्र को आलोचना से बचाने के लिए क्या कर दिया, मनुष्य के कल्याण की अपेक्षा धन को गौण स्थान प्रदान किया। गौण स्थान मतलब कि कम स्थान दिया है, कम महत्व दिया है, ठीक है। महत्व अधिक किसको दिया है, मनुष्य के कल्याण को। ये तो हम इसमें लिख सकते हैं कि मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र मनुष्य के कल्याण को अधिक महत्व देता है और धन को कम महत्व देता है। मार्शल कहते हैं कि धन इंसान के लिए है, इंसान धन के लिए नहीं है। इस प्रकार से हम इसमें लिख सकते हैं। आगे आते हैं, अर्थशास्त्र एक सीमित या सॉरी अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है। सामाजिक विज्ञान किस प्रकार से? अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है जिसमें व्यक्तिगत तथा सामाजिक क्रियाओं की उस भाग की जांच की जाती है जिसका कल्याण के लिए आवश्यक भौतिक साधनों के साथ घनिष्ठ संबंध है। ये कहा है उन्होंने। तो ये क्या है, एक सामाजिक विज्ञान है। तो अर्थशास्त्र के अंतर्गत मतलब मार्शल क्या कह रहे हैं उनकी परिभाषा में कि अर्थशास्त्र में जो सामाजिक प्राणी हैं, जो कि समाज में रहते हैं, जिनका समाज से ताल्लुक है, और यदि हम अब हम इसको इसमें देखें कि जो समाज से बाहर है उनकी आर्थिक क्रियाओं पर इसमें नहीं जोड़ा जाता, केवल किसमें जोड़ा जाता है, व्यक्तिगत तथा सामाजिक। तो इन्होंने जो समाज से बाहर के लोग हैं, जैसे कि साधु संत हैं, उनको क्या कर दिया है, अलग कर दिया है। जो समाज के अंदर हैं केवल उन्हीं लोगों की आर्थिक क्रियाओं को इसमें जोड़ा जाता है। इसके बाद मनुष्य जीवन के साधारण व्यवसाय का अध्ययन। अब इसमें साधारण व्यवसाय और असाधारण व्यवसाय क्या है, इसकी तो इसमें किसी प्रकार की क्या नहीं की गई है, विवेचना नहीं की गई है और ना ही हम उसको समझ सकते हैं। सिर्फ ये कहा गया है कि जो साधारण सी क्रियाएं हैं, जो लेन देन की, जीवन यापन की, जिससे उपभोक्ता संतुष्टि की स्थिति में आता है या अपनी आवश्यकताओं को पूरा करता है, उन्हें हम सामान्य व्यवसाय में मान सकते हैं या उन क्रियाओं का इसमें अध्ययन किया जाता है। एक बार इन पॉइंटों को हम बुक से देख लें, बुक में और अच्छा दिया है जिससे आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा।
देखिए, पहला दिया है मनुष्य की कल्याण की अपेक्षा धन को गौण स्थान। तो ये तो हमें समझ में आ गया, आसान है, सरल है कि मार्शल ने धन की अपेक्षा मनुष्य को अधिक ध्यान दिया है। मार्शल ने कहा है कि धन तो केवल साधन मात्र है, साध्य तो मानव कल्याण है। ठीक है, इतना लिखेंगे चलेगा, अच्छे मार्क्स मिलेंगे। इसके बाद अर्थशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है। मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र के अंतर्गत ऐसे मनुष्य का अध्ययन किया जाता है जो एक सामाजिक प्राणी है। अन्य शब्दों में अर्थशास्त्र में ऐसे व्यक्तियों की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है जो सामाजिक, सामान्य तथा वास्तविक हों, अर्थात जो व्यक्ति समाज से अलग रहते हैं जैसे साधु संत, और जो असामान्य व्यक्ति हैं जैसे कि चोर, डकैत, शराबी, जुआरी, इसका अर्थशास्त्र में अध्ययन नहीं किया जाता। इसके बाद अगला पॉइंट क्या है, मनुष्य मनुष्य जीवन के साधारण व्यवसाय का अध्ययन। मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र को मानव जीवन की साधारण व्यवसाय संबंधी क्रियाओं का अध्ययन कहा है। मानव जीवन की साधारण क्रियाओं का तात्पर्य उन क्रियाओं से लगाया जाता है जिनका संबंध धन के उत्पादन, विनिमय, उपभोग, वितरण से होता है। जो हमने समझा वही आसान सा है, बस याद रखना है। किताब की लैंग्वेज को आपने थोड़ा सा समझ लिया तो अपने आप आपको याद रहेगा, आप कभी भी उसको समझ सकते हैं, कहीं भी उसको लिख सकते हैं। इसके बाद आ जाते हैं मार्शल की जो परिभाषा है उसकी आलोचना पर, कि उसकी आलोचना किस प्रकार से की गई है और उनकी आलोचना के बाद फिर किस प्रकार की परिभाषा दी गई है। तो मार्शल की जो परिभाषा है उसकी आलोचना करने वाले अर्थशास्त्री हैं रॉबिन्स। तो रॉबिन्स ने कल्याण संबंधी परिभाषा की कटु आलोचनाएं की और उनकी जो परिभाषा आलोचना है उन्होंने निम्न शब्दों में, या ये कहें कि जो निम्नलिखित हमारे पॉइंट हैं, बिंदु हैं, इनके अनुसार आलोचना की है। किस प्रकार से? केवल भौतिकता से संबंधित करना गलत है। तो ये बात तो सही है, हम इसको बिल्कुल सही मान सकते हैं कि केवल भौतिकता से अर्थशास्त्र को संबंधित करना गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि भौतिकता का मतलब क्या होता है, भौतिक साधनों का मतलब क्या होता है, जिसे हम स्पर्श कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसे हम भौतिक कहते हैं, जिसका एक भौतिक रूप हो। जैसे कि ये मार्कर है, इसका एक क्या है, रूप है, इसकी एक मूर्ति है जिसे हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं, तो उसी को हम भौतिक साधन कहते हैं, जिन्हें हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। अब केवल भौतिकता से संबंधित करना ये तो गलत है। क्यों? क्योंकि अर्थशास्त्र के अंतर्गत उन सभी क्रियाओं का भी अध्ययन किया जाता है जिन्हें हम, जो भौतिकता से संबंध नहीं रखते रखती। जैसे कि सेवा क्षेत्र है, जो हमने अभी उदाहरण लिया था डॉक्टर और टीचर का, इनकी सेवाओं को हम देख नहीं सकते, तो ये क्या है, आलोचना के तौर पर इन्होंने सही कहा है कि इसे केवल भौतिकता से संबंधित करना गलत है। अर्थशास्त्र के अंतर्गत अभौतिक क्रियाएं भी होती हैं जिनसे, जिनका संबंध धन से होता है और जो अर्थशास्त्र में जरूरी होती हैं। इनके बाद आगे आ जाइए, मानवीय क्रियाओं का अवैज्ञानिक वर्गीकरण करना गलत है। अवैज्ञानिक वर्गीकरण देख लीजिए क्या है, अर्थशास्त्र में क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, अर्थात मार्शल मानवीय क्रियाओं का क्रियाओं को आर्थिक और तथा अनार्थिक दो भागों में विभाजित करते हैं। उनके अनुसार आर्थिक क्रियाएं वह होती हैं जिनका धन से संबंध होता है। आर्थिक क्रियाएं कौन सी होती हैं? जिनका धन से संबंध होता है। लेकिन रॉबिन्सन ने इस विचार का आलोचना करते हुए क्या कहा कि मानवीय क्रियाओं को आर्थिक तथा अनार्थिक क्रियाओं में वर्गीकृत करना गलत है। क्यों? धन से संबंधित होने मात्र से ही कोई मानव प्रयत्न आर्थिक व अनार्थिक नहीं हो जाता। बाकी जो भी प्रयत्न रहते हैं वो कुछ कल्याण के लिए हैं, तो उसको हम जो मानव प्रयत्न रहता है वो प्रयत्न केवल उसके प्रयत्न करने का मतलब ये नहीं रहता कि उसका, उसका जो उद्देश्य है वह है धन को अर्जित करना ही हो, उसका कल्याण संबंधी उद्देश्य भी हो सकता है। तो उन्होंने उन्हीं की परिभाषा में जो उन्होंने कहा है उसकी आलोचना करते हुए इस तथ्य को गलत ठहरा दिया। आगे देखते हैं, जीवन के व्यवसाय का अस्पष्ट अर्थ। जो जीवन का हमारा व्यवसाय है, उन्होंने अर्थशास्त्र में क्या कहा है, यानी कि मार्शल ने अपनी परिभाषा में क्या कह दिया उसको, सामान्य व्यवसाय। अब सामान्य व्यवसाय की परिभाषा क्या है, क्या परिभाषा माने कि सामान्य व्यवसाय या असामान्य व्यवसाय क्या हो सकता है? तो देखिए क्या दिया है, मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र मानव जीवन के साधारण व्यवसाय का अध्ययन है। तो रॉबिन्स ने इनकी आलोचना करते हुए कहा कि क्रिया को इस प्रकार साधारण तथा असाधारण व्यवसाय में बांटना गलत है। अनेक क्रियाएं असाधारण व्यवसाय से संबंधित होती हैं, फिर भी उनका अध्ययन अर्थशास्त्र में किया जाता है। जैसे कि जैसे एकाधिकार, पूर्ण प्रतियोगिता, युद्ध और अर्थव्यवस्था। अब एकाधिकार क्या होता है, जिस पर किसी एक व्यक्ति का अधिकार हो, ये भी हम बाजार में समझने वाले हैं, बाजार में आगे पढ़ने वाले हैं, ये सारे शब्दों का हम मतलब आगे समझेंगे, इनको पढ़ेंगे। तो इन्होंने इसको गलत ठहराते हुए क्या कहा कि आपने इसको स्पष्ट नहीं किया है कि व्यवसाय है क्या, एक साधारण व्यवसाय या सामान्य व्यवसाय है क्या। इनको मतलब कि साधारण और असाधारण में बांटना गलत है। मतलब असाधारण जो क्रिया होती हैं उनका भी अध्ययन किया जाता है और जो साधारण सामान्य क्रियाएं होती हैं उनका भी अध्ययन किया जाता है। साधारण तथा असाधारण दोनों क्रियाओं का अर्थशास्त्र में अध्ययन किया जाता है। इसके बाद मार्शल अर्थशा-, मार-, सॉरी, अर्थशास्त्र का कल्याण से संबंध स्थापित करना गलत है। अब इन्होंने जो कल्याणकारी परिभाषा दी है इसको ये गलत, गलत कह रहे हैं। किस प्रकार से? मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र मानव कल्याण से संबंधित है। रॉबिन्स ने इसकी आलोचना करते हुए कहा कि बहुत सी क्रियाएं मानव कल्याण से संबंधित नहीं होती।
बहुत सी अर्थशास्त्र के अंतर्गत बहुत सी क्रियाएं मानव संबंध से, मानव के कल्याण से संबंधित नहीं होती। क्या होती हैं वो? केवल आर्थिक क्रियाएं होती हैं। आर्थिक क्रिया जैसे कि हम शराब माने, शराब का उत्पादन किया जाता है और सेवन किया जाता है, सरकार उस पर टैक्स लगाती है, कर वसूलती है, तो सरकार उसको एक प्रकार से प्रोत्साहन देती है, क्योंकि शराब से मिलने वाला जो आय है वो सरकार का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा है, सरकार की आय का एक काफ़ी बड़ा हिस्सा रहता है। तो वो क्रिया सामाजिक कल्याण के लिए, जो शराब का उत्पादन है वो सामाजिक कल्याण के लिए है क्या? नहीं है, समाज के लिए तो हानिकारक है, लेकिन उसका उत्पादन किया जाता है, सेवन भी किया जाता है। तो क्या है, अर्थशास्त्र का कल्याण से संबंधित स्थापित करना गलत है या संबंध स्थापित करना गलत है। इसके आगे आ जाते हैं, अर्थशास्त्र मानवीय विज्ञान है, ना कि केवल सामाजिक विज्ञान। अब इन तीनों परिभाषाओं में देखिए, हम हमने एक ही शब्द सुना है, एक ही शब्द पढ़ा है क्या, या तो व्यक्तिगत तथा सामाजिक। पीगू के अनुसार भी सामाजिक कल्याण और इन्होंने भी भौतिक कल्याण कहा है, भौतिक कल्याण कहा है। तो इसे क्या रॉबिन्स क्या कह रहे हैं इसकी आलोचना करते हुए कि मार्शल के अनुसार अर्थशास्त्र केवल सामाजिक मनुष्यों का अध्ययन करता है। रॉबिन्स ने इसकी आलोचना करते हुए कहा कि अर्थशास्त्र एक मानव विज्ञान है जो समाज में रहने वाले तथा समाज से बाहर रहने वाले सभी व्यक्तियों पर समान रूप से लागू होता है। अब इनकी यदि हम माने, यानी कि मार्शल की परिभाषा देखें तो मार्शल की परिभाषा एक जो वर्ग रहता है कि जैसे चोर डकैत हुए, शराबी जुआरी, जो समाज से अलग रहते हैं, जिनकी क्रिया अलग रहती है, समाज में उनको स्वीकार नहीं किया जाता, और जो साधु संत हैं उनका एक अलग समाज रहता है। तो इन्होंने सामान्य समाज को तो जिक्र किया है, लेकिन जो बाहर रहते हैं समाज से उनको नहीं जोड़ा है। तो उनकी भी आर्थिक क्रियाएं हैं, वो भी आर्थिक क्रियाएं करते हैं कि नहीं करते, तो उन सभी को इन्होंने बाहर कर दिया। तो रॉबिन्स ने क्या कहा कि जो समाज है वो केवल समाज का विज्ञान नहीं है, ये हम मानव विज्ञान कह सकते हैं जिसमें सभी लोग शामिल हैं, सभी की आर्थिक क्रियाएं शामिल की जाती हैं, ये इन्होंने कहा है। आगे देखिए, अर्थशास्त्र का क्षेत्र सीमित हो जाता है। रॉबिन्स क्या कह रहे हैं कि अर्थशास्त्र का क्षेत्र आपकी इस परिभाषा के अनुसार सीमित हो जाता है, छोटा हो जाता है। किस प्रकार से? मार्शल की परिभाषा अर्थशास्त्र के क्षेत्र को अत्यंत सीमित कर देती है, क्योंकि मार्शल की परिभाषा के वर्गीकरण के अनुसार, वर्गीकरण के अनुसार क्या किया है इन्होंने, भौतिकता अभौतिकता, जैसे कि साधनों को क्या कर दिया इन्होंने, वर्गीकृत कर दिया, केवल भौतिक साधनों को लिया है, अभौतिक साधनों को नहीं लिया। इसके बाद साधारण व्यवसाय को लिया है, असाधारण व्यवसाय को नहीं लिया। आर्थिक क्रियाओं को लिया है, अनार्थिक क्रियाओं को नहीं लिया।
तो मार्शल ये क्या कहते हैं रॉबिन्स कि मार्शल की परिभाषा के वर्गीकरण के अनुसार अर्थशास्त्र में अभौतिक साधनों, असाधारण व्यवसाय तथा अनार्थिक क्रियाओं का अध्ययन ही नहीं किया जाना चाहिए। इसके अतिरिक्त जो क्रियाएं द्रव्य रूपी पैमाने से मापनीय हैं केवल उनका ही अध्ययन अर्थशास्त्र में किया जाना चाहिए। अर्थात वस्तु विनिमय इस फिर अर्थशास्त्र से बाहर हो जाएगा। अब वस्तु विनिमय क्या होता है ये भी हम आगे।